I love Nila, जान दे सकता हूं उसके लिए।
I love my job. जान ले सकता हूँ उसके लिए।
क्यों जुड़ा हूं मैं गुरुजी इस अस्त्रों की दुनिया से?
क्योंकि तुम खुद एक अस्त्र हो।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल AKB Media में एक बार फिर से। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे sunny Deol की Chup फिल्म के शुरुआती चार दिनों के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में और Brahmastra के शुरुआती 18 दिनों के टोटल वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में और इस हफ्ते रिलीज हुई नेपाली फिल्म Prem Geet 3 के भी शुरुआती चार दिनों के world wide total box office collection के बारे में और आपको बताएंगे इन तीनों ही फिल्मों ने दुनिया भर से कितने करोड़ की कमाई की। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो, साथ ही साथ कमेंट करके बताइएगा कि इन तीनों फिल्मों में आपके पसंद की फिल्म कौन सी है। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें फिल्म Brahmastra के बारे में तो दोस्तों Brahmastra फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर आज 18 दिन कंप्लीट हो चुके हैं। फिल्म का बजट 400 करोड़ रुपए था और इस फिल्म को एक साथ कई भाषाओं में रिलीज किया गया था। दोस्तों फिल्म ने अपने पहले दिन जहां दुनिया भर से 75 करोड़ रुपए की कमाई की थी, वही दोस्तों फिल्म ने शुरुआती 17 दिन यानी कि कल तक इंडिया से नेट कलेक्शन दो सौ चौवन करोड़ का किया था। वही दोस्तों ये फिल्म 18वें दिन इंडिया कलेक्शन लगभग 2 करोड़ रुपए का कर रही है। यानी कि दोस्तों Brahmastra फिल्म का शुरुआती 18 दिनों के अंदर इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है दो सौ छप्पन करोड़ रुपए। बताना चाहेंगे दोस्तों फिल्म का 18 दिनों में world wide gross collection 422 crore का हो रहा है। दोस्तों Brahmastra फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हो चुकी है सुपरहिट। लेकिन दोस्तों अब अगर बात करें नेपाली फिल्म Prem Geet 3 के बारे में, जिस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुए आज हो चुके हैं चार दिन। बताना चाहूंगा दोस्तों इस फिल्म ने इंडिया, नेपाल और ओवरसीज मार्केट सभी तरफ काफ़ी शानदार कमाई की है। अगर बात करें इस फिल्म के अब तक के टोटल कलेक्शन की तो सबसे पहले बात कर लेते हैं तीन दिनों के अलग अलग देशों के कलेक्शन के बारे में। तो दोस्तों Prem Geet 3 ने अपने पहले दिन नेपाल से दो करोड़ पाँच लाख रुपए कमाए थे, दूसरे दिन एक करोड़ सड़सठ लाख रुपए, तीसरे दिन एक करोड़ अस्सी लाख रुपए। यानी कि तीन दिनों में फिल्म का नेपाल से ग्रोस कलेक्शन पाँच करोड़ बावन लाख रुपए का हो चुका था। वहीं इंडिया में फिल्म ने पहले दिन एक करोड़ बारह लाख रुपए कमाए थे, दूसरे दिन तिरासी लाख रुपए, तीसरे दिन एक करोड़ दस लाख रुपए। यानी कि तीन दिनों में फिल्म का इंडिया से कलेक्शन तीन करोड़ पाँच लाख रुपए हुआ था। वही बात करें विदेशों की तो फिल्म ने ओवरसीज मार्केट से पहले दिन ग्रोस कलेक्शन किया था एक करोड़ सड़सठ लाख रुपए, दूसरे दिन एक करोड़ तेईस लाख रुपए, तो तीसरे दिन एक करोड़ तीस लाख रुपए। यानी कि ओवरसीज मार्केट से फिल्म ने शुरुआती तीन दिनों के अंदर टोटल ग्रोस कलेक्शन किया था चार करोड़ बीस लाख रुपए का। अब अगर टोटल जोड़े तो दोस्तों फिल्म ने शुरुआती तीन दिनों में इंडिया, नेपाल और बाकी सब देशों से टोटल ग्रोस कलेक्शन किया बारह करोड़ सतहत्तर लाख रुपए का। वही दोस्तों बात करें फिल्म के चौथे दिन के कलेक्शन की, तो यहाँ पर Prem Geet 3 फिल्म अपने चौथे दिन वर्ल्ड वाइड मार्केट से लगभग ढाई से तीन करोड़ की कमाई कर सकती है। यानी कि दोस्तों चार दिनों में Prem Geet 3 का जो world wide total gross collection है वो पंद्रह करोड़ से भी ज़्यादा का हो रहा है। अब दोस्तों फिल्म का बजट जहां सिर्फ चार करोड़ रुपए है और फिल्म चार दिनों में ही पंद्रह करोड़ से ज़्यादा का ग्रोस कलेक्शन कर चुकी है। यानी कि नेपाली फिल्म प्रेम गीत बॉक्स ऑफिस पर सुपर डुपर हिट हो गई है। वही दोस्तों अब अगर बात करें सुपरस्टार sunny Deol की film Chup revenge of the artist के कलेक्शन के बारे में, जिस फिल्म को डायरेक्ट किया था R balki ने और इस फिल्म में sunny Deol के साथ नजर आए थे Dulquer Salmaan. बताना चाहूँगा दोस्तों इस फिल्म ने पहले दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस से तीन करोड़ छः लाख रुपए कमाए थे, तो दूसरे दिन दो करोड़ सात लाख रुपए। वही तीसरे दिन फिल्म का इंडिया नेट कलेक्शन लगभग तीन करोड़ रुपए रहा। वही दोस्तों यहाँ पर चौथे दिन भी Chup film Indian box office से एक करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई कर रही है। यानी कि दोस्तों चुप फिल्म का शुरुआती चार दिनों के अंदर इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है नौ करोड़ तिरसठ लाख रुपए का। वही इंडिया ग्रोस कलेक्शन ग्यारह करोड़ पचास लाख रुपए। बताना चाहूँगा दोस्तों फिल्म ने ओवरसीज मार्केट से टोटल ग्रोस कलेक्शन चार करोड़ पचास लाख रुपए का कर लिया है। इसी के साथ दोस्तों चुप फिल्म का शुरुआती चार दिनों में वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन हो चुका है लगभग सोलह करोड़ का। जी हाँ दोस्तों, फिल्म चार दिनों में वर्ल्ड वाइड मार्केट से सोलह करोड़ की कमाई कर चुकी है।